पुराने चले आ रहे जमीनी विवाद को लेकर आमने सामने हुए दो पक्ष, खूब चले लाठी-डंडे, महिला समेत पांच लोग घायल, सीएचसी में भर्ती। बयाना थाना इलाके के गांव सिंघानखेड़ा में जमीनी विवाद को लेकर दो पक्षों में जमकर झगड़ा हो गया। झगड़े में एक महिला समेत दोनों पक्षों के पांच लोग घायल हो गए। घायलों को एम्बुलेंस की मदद से सीएचसी में भर्ती कराया गया है। घटना से गांव में तनाव की स्थिति बन गई है। सूचना पर पुलिस पहले अस्पताल और फिर मौके पर पहुंची। घटना के बाद अस्पताल परिसर में ग्रामीणों की भारी भीड़ जमा हो गई। घटना को लेकर फिलहाल एक पक्ष की ओर से पुलिस की रिपोर्ट दर्ज की गई है। अस्पताल में मौजूद गांव सिंघानखेड़ा निवासी राजेंद्र गुर्जर ने बताया कि गांव के ही गोपाल पक्ष से उनका जमीन को लेकर विवाद पहले से ही चल रहा है। विवाद को लेकर बुधवार को गोपाल, दुर्गा, देवकरण, मलखान, भीमसिंह, तिमन, गोरधन आदि ने लाठी-डंडों, फारसा लेकर उनके घर पर आकर हमला कर दिया। झगड़े में तीन लोगों को गंभीर चोटें आई हैं, जिन्हें प्राथमिक उपचार के बाद जिला अस्पताल रेफर किया गया है। अस्पताल से मिली जानकारी के अनुसार झगड़े में राजेंद्र पक्ष के डालचंद, साहब सिंह, दीवान समेत बबली नाम की महिला घायल हुई है। वहीं दूसरे पक्ष से गोरधन नाम का व्यक्ति घायल हुआ है। पुलिस थाने के हेड कांस्टेबल लाल सिंह सैनी ने बताया कि सूचना पर पुलिस कोतवाल हरिनारायण मीणा सहित पुलिस मौके पर पहुंची और घटना की जानकारी ली है। घायलों का मेडिकल मुआयना कराया जा रहा है। मामला दर्ज कर आवश्यक कार्रवाई की जाएगी।